वालकम पूश्टडी चैनल मेरा नाम है मुहम्मत कैसर आज यूपी सिक्षा सेवाचा नायोग में मिटिंग था मिटिंग के बाद बहुत सारे मैसेज वायरल हो रही है एक मैसेज कुछ इस प्रकार से भी वायरल हो रहा है बहुत सारे बच्चों ने मेरे पास ये मैसेज बन गई है और जनवरी के प्रतम सब्ताह तक सेंटर उपलब्द कराने पर चर्चा होई सभी जीलों के डियम को फिर से पत्र लिखा गया कि अगले सब्ताह तक परिक्षा सेंटर भे दिया जाए जिसके बाद परिक्षा तिती पर मुहर लग सके अगले सब्ताह फिर से मिट चाही है तो दोस्तों मैं बता दूं कि आज की जो मीटिंग थी वह टीजेटी पीजेटी परिक्षा को लेकर नहीं था बलकि यह मिटिंग था 2016 कला के इंटर्व्यू को लेकर देख सकते हैं आयोग ने 2016 टीजेटी कला इंटर्यू का पूरा सेडियूल जारी कर दिया यहां पर केंडिडेट का रोल नंबर नाम फादर नेम बैच किस डेट को होगा किस टाइम को इनका इंटर्व्यू होगा सब कुछ बता दिया गया तो दस दिसम्बर को इंटर्व्यू होने है टाइम वगरह सब यहां पर दिया गया है आयोग ने अभी कुछ दिन पहले 2016 गया था और इंटर्व्यू के लिए बताया था कि 28 2020 से इंटर्व्यू होगा हाला कि इंटर्व्यू को पोश्पुन कर दिया और आज बताया गया कि-20 ंपर से इंटर्व्यू होंगे पुरानी भर्दियों को क्लियर कर रहा है असिस्टन प्रोफेसर का रिजल्ट को समय पहले जारी हुआ था 2011, बाइलोजी, सोलर, कलापर भी आयोग ने काफी काम किया, रिजल्ट जारी किया इंटर्वीव अब इनके होने जा रहे हैं लेकिन अभी जो TGT-PGT परिक्षा तारीखों को लेकर खबर वारल हो रहे हैं उसमें सचाई नहीं है कि एक्जाम अपका होने जा रहा है जनुरी फर्स्ट वीक में दावा किया जा रहा है कि एक्जाम होगा तो इसको लेकर भी आप परिशान मत होईए मैं एसे जना करें जो आपको पहले जानकारी दी गए थी वही जानकारी अभी तक सही है कि आयोग एक्जाम कराने की कोशिश में है मैंने आपको अलरड़ी बता रखा है उसमें कोई भी डाउट नहीं है सरकार के दरब से प्रेसर है आयोग को परिक्षा कराना है लंबित परिक्षाएं जल्द होंगी लेकिन अभी तक एक्जाम सेंटर की सूची नहीं मिली है आयोग को और ये बहुत बड़ी समस्या है लगातार डियम से परिक्षा केंदरों के बारे में जानकरी मांगी जा रही है तो ऐसा नहीं है कि इसमें सब कुछ गलत है जो मैंने आपको पहले अपडेट दिया था कुछ चीज़ें इसमें हैं कि डियम से लगातार सेंटर की उपलगता मांगी जा रही है लेकिन अभी तक सेंटर की सुची नहीं मिली आयोगो साथी साथ अभी नया पेपर नहीं बना है साथी साथ जो योगी सरकार नहीं परिक्षानिती लागू की है कि अलग-अलग एजनसिया होंगी अलग-अलग काम के लिए परिक्षा कराने से लेकर OMR का जांच, ट्रांस्पोर्टेशन यह सब अलग-अलग एजनसिया करेंगी बहुत सारे सिफ्ट में परिक्षाएं होनी है चाहें ओटीजिरी हो, पीजिटी हो या असिस्टेंट प्रोफेसर हो तो ऐसे में भी तियारी नहीं हो पाई है आयोकी और डिसम्बर से जनुरी तक परिक्षा होने को जो चांसिस हैं वो अबना के बराबर ही है फिलाल दोस्तों मैं आपसे एक कहूँगा कि आप त्यारी करते रहिए यही मान कर करिए कि जनुरी में आपके एक्जाम हो सकते हैं और यह जो भी मैसेज़ वारल हो रहे हैं इसमें सच्चाई नहीं है आज की जो मिटिंग थी आयोक में वो TGT 2016 कला को लेकर था बाकी कोशिश की जा रही है जल्दी आपके वह आथेंटिक अपडेट आयोक से दिया जाए एक्जाम को लेकर तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा वीडियो को लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और हमारे साथ बने देए थैंक्स फॉर वाचिंग